नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी में पढ़िए कि आखिर पत्नी को बेवफा समझकर रमन अपनी पत्नी को कहाँ छोड़ाया था। और मेरी लिखी हुई एकदम नई और अनोखी कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद। रमन ऑफ़िस जाने के लिए घर से निकला। नुक्कड़ तक पहुँचते ही उससे मोहल्ले में ही रहने वाले रघु काका टकरा गए। उन्होंने उसका हाल चाल पूछा। फिर रमन जब आगे बढ़ने लगा, तब रघु काका ने जरा सकुचाते हुए कहा, बेटा, तुम्हें एक बात बतानी थी। समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे बताऊँ। रमन सहज भाव से बोला, चाचा जी, मुझे कुछ भी कहने के लिए आपको कुछ सोचने की क्या ज़रूरत है? आप कहिए ना, क्या बात है? रमन को लग रहा था कि कहीं चाचा जी को कुछ रुपयों की ज़रूरत तो नहीं आन पड़ी है और वह रुपए मांगते हुए सकुचा रहे हों। रमन की जेब में कुछ रुपए पड़े थे। उसने तो सोच लिया था कि वह चाचा के मांगने पर उन्हें तुरंत रुपए निकाल कर दे देगा, क्योंकि रमन और रघु काका के परिवार के बीच में बहुत अच्छे संबंध थे। सुख दुख में दोनों ही परिवार एक दूसरे के काम आते थे। रघु काका का घर उसके घर से दो घर छोड़कर ही था, इसलिए उन लोगों का एक दूसरे के घर आना जाना भी लगा रहता था। रघु काका इधर उधर देखते हुए धीरे से बोल पड़े, बेटा, देखो तुम पहले बात की गहराई तक पहुँचना, उसके बाद ही कुछ फैसला लेना। देखो, रोज दोपहर में एक अजनबी आदमी तुम्हारे घर पर आता है और घंटे दो घंटे तुम्हारे घर में रहकर वह चला जाता है। मोहल्ले में लोग तरह तरह की बातें बनाने लगे हैं। कोमल बिटिया के बारे में मुझे यह सब सुनकर अच्छा नहीं लगता है। वैसे तो यह तुम्हारे घर का मामला है, लेकिन अब मोहल्ले में बातें होने लगी हैं। तो मुझे लगा कि इस बारे में तुम्हें पता नहीं होगा तो मैं तुम्हें बता दूँ। यह सब सुनकर रमन के चेहरे का रंग उतर गया। वह कहने लगा, अगर मेरे पीठ पीछे घर में कुछ हो रहा है तो इसमें कोमल की सहमति तो ज़रूर होगी। कोई ऐसे ज़ोर ज़बरदस्ती से तो किसी के घर में नहीं घुस सकता है। रघु काका उसे समझाते हुए बोले, देखो बेटा, पहले बात की तह तक पहुँच जाना, फिर कोई फैसला लेना। अच्छा मैं चलता हूँ। मेरी बहू रानी ने ब्रेड मंगवाए थे, नाश्ता बनाने में देर हो जाएगी। इतना कहकर रघु काका तो वहाँ से चले गए और रमन अजीब सी उलझन में डूब गया। उसकी मनोदशा काफ़ी खराब होने लगी तो उसने आज ऑफ़िस जाने का प्रोग्राम रद्द कर दिया और अपने घर के आसपास ही छिपकर घर पर नज़र रखने लगा। जैसे जैसे घड़ी की सुइयाँ आगे बढ़ती जा रही थी, वैसे वैसे रमन की बेचैनी भी बढ़ती जा रही थी। इधर धूप भी अपने चरम सीमा पर पहुँच रही थी, जिसके कारण रमन गर्मी और पसीने के कारण बेहाल होता जा रहा था। प्रचंड गर्मी में भरी दोपहरी में जब सब लोग अपने अपने घरों में दुबक गए, तब जाकर एक हट्टा कट्टा आदमी बाइक लहराते हुए उसके घर के सामने आकर रुक गया। उसने दरवाजे की घंटी बजाई। कोमल ने दरवाज़ा खोला तो आदमी झट से घर के अंदर घुस गया और उसने दरवाज़ा भीतर से बंद कर लिया। अंदर उन दोनों के बीच क्या हो रहा था, क्या नहीं, इस बात से अनजान रमन का खून खौलने लगा। वह युवक देखने में काफ़ी आकर्षक था। रमन को संदेह होने लगा कि कोमल का उसके पीठ पीछे कुछ चक्कर चल रहा है।
उसकी आंखों में खून उतर आया। वह वहां से भागकर कहीं दूर चला जाना चाहता था, लेकिन उसके पांव जम से गए थे। आखिर एक घंटे के बाद जब वह आदमी बाहर निकला तो रमन का मन किया कि अभी जाकर अपनी पत्नी और उस आदमी को जान से मार दे, लेकिन वह बस चुपचाप खड़ा देखता रह गया। देखते ही देखते शाम हो गई और उसके ऑफिस से घर वापस लौटने का समय हो आया। तब वह थके हुए जुआरी की भांति घर वापस चला गया। आज ना तो वह और दिनों की भांति अपनी पत्नी से बात कर रहा था और ना ही उसने चाय पी। कोमल चिंतित स्वर में पूछने लगी, अरे तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? तुम इतने बुझे बुझे से क्यों हो? रमन का मन किया कि एक खींच कर तमाचा अपनी पत्नी को लगाए, लेकिन फिलहाल वह खामोश हो गया था। उसने कहा, कुछ नहीं, बस जरा सिर में दर्द हो रहा है। कोमल दौड़ कर गई और बाम लाकर उसके सिर पर मलने लगी। रमन सोचने लगा कि कैसी बेशर्म औरत है ये। दोपहर में किसी और के साथ वक्त गुजारने के बाद रात को यह पतिव्रता पत्नी बन रही है। उसकी आंखों में खून उतरने लगा। रात को उसने खाना भी नहीं खाया और चुपचाप ऐसे ही सो गया। सुबह सवेरे वह फिर से ऑफिस जाने के लिए निकला, लेकिन ऑफिस नहीं गया और छिपकर घर के बाहर नजर रखने लगा। आज भी वही हुआ। वह आदमी फिर से घर पर आया था। अब तो रोज रोज यही सिलसिला चल निकला। रमन पिछले एक सप्ताह से ऑफिस नहीं गया था और वह रोज अपनी ही पत्नी और उसके बॉयफ्रेंड को अपनी ही आंखों के सामने घर के अंदर बंद होते देखता था। पल पल उसकी नफरत और घृणा बढ़ती ही जा रही थी। अब उसने सोच लिया था कि वह अपनी पत्नी को उसकी बेवफाई की सजा देकर रहेगा। अगले दिन सुबह सवेरे वह अपनी पत्नी से कहने लगा कि आज मुझे ऑफिस जाने का मन नहीं कर रहा है, चलो हम कहीं बाहर घूम कर आते हैं। उसकी पत्नी खुश हो गई और कहने लगी, वैसे भी एक सप्ताह से देख रही हूँ कि तुम्हारी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, आज तो तुम मुझे काफ़ी खुश दिखाई दे रहे हो, चलो हम घूम कर आते हैं। इतना कहकर वह अपने पति की फेवरेट गुलाबी रंग की शिफॉन की साड़ी पहनकर तैयार हुई। उसने मांग में सिंदूर लगाया तो रमन क्रोध से दहक उठा और सोचने लगा कि यह सिंदूर मेरे नाम का लगा रही है, लेकिन आशिकी किसी और के साथ फरमा रही है। खैर, वह उसे लेकर स्टेशन पहुंच गया। स्टेशन पहुंचकर कोमल पूछ बैठी, अरे हम कहाँ जा रहे हैं? अगर हमें बाहर जाना था तो तुम मुझे बोल देते, मैं अपना कुछ सामान ले लेती। वो कहने लगा, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें नया सामान दिला दूंगा। आज की ट्रिप तुम्हारे लिए ज़िंदगी भर के लिए यादगार ट्रिप रहेगी और तुम्हें मज़ा भी बहुत आएगा। कोमल ने सहज भाव से उसका हाथ थाम लिया और इस नए सफ़र पर निकल पड़ी। उसे पल पल बहुत रोमांच आ रहा था कि उसका पति उसे कहाँ लिए जा रहा है। अगले दिन सुबह सवेरे वो लोग ट्रेन से उतर गए। उसका पति कहने लगा कि यहाँ मेरे एक दोस्त का घर है, हम उसके घर पर जाएंगे, तुम रुको, मैं उसके पते के बारे में मालूम करके आता हूँ। कोमल एक जगह खड़ी रह गई। फिर थोड़ी देर के बाद वह टैक्सी लेकर आया और कोमल को उस टैक्सी में बिठाकर एक भीड़ भाड़ वाले इलाके में ले आया। कोमल को वहां का दृश्य देखकर कुछ ठीक नहीं लग रहा था।
रमन कोमल को अपने एक दोस्त के घर लेकर गया। वहाँ पर एक औरत थी। रमन कहने लगा कि यह मेरे दोस्त की चाची है, तुम हाथ मुंह धोकर फ्रेश हो जाओ। इतना कहकर उसने उसे बाथरूम का रास्ता दिखा दिया। वह बाथरूम में चली गई तो रमन वहां से उल्टे पैर वापस लौट आया। अगले दिन रमन घर पहुंच चुका था। वह काफी खुश था। उसे लग रहा था कि उसने अपनी पत्नी को उसकी बेवफाई की सजा दे दी है। दोपहर को वह घर पर ही था, लेकिन उसने दरवाज़ा खुला रख छोड़ा था। दोपहर के बाद जब बाइक की आवाज़ आई तो वह खुश हो गया। थोड़ी देर में वह आदमी दरवाजे से अंदर आता हुआ दिखाई दिया। हॉल में सोफे पर रमन को बैठे हुए देखकर वह सकपका गया और वहीं खड़ा रह गया। रमन कहने लगा, आओ आओ, क्या मैं तुम्हारा नाम जान सकता हूँ? वह आदमी हिचकिचाते हुए बोला, मेरा नाम मंगल है। रमन ने व्यंग करते हुए कहा, मंगल, यहाँ मेरी पत्नी से मिलने आए हो ना तुम? मंगल चुपचाप खड़ा रहा। तो रमन तंज कसते हुए बोल पड़ा, तुम जिससे मिलने के लिए आए हो वह तुम्हें अब यहाँ कभी नहीं मिलेगी। वह ऐसी जगह चली गई है जहाँ पर तुम उससे मिलने नहीं जा सकते और उसे वहाँ पर मेरे साथ की हुई बेवफाई की सज़ा रोज मिलेगी। मंगल हैरानी से बोल पड़ा, क्या किया तुमने अपनी पत्नी के साथ? कहाँ है वह? रमन गुस्से में बोला, उसे मैंने एक कोठे पर दो लाख रुपए लेकर बेच दिया है। अगर उसे अय्याशी ही करनी थी तो जाए, वहां पर जितने लोगों से मन करे उतने लोगों के साथ अय्याशी करे। बदले में मुझे रुपए भी मिल गए और ऐसी मक्कार औरत से छुटकारा भी मिल गया। यह सुनकर मंगल स्तब्ध सा खड़ा रह गया। फिर उसने ऐसी सच्चाई बताई जिसे सुनकर रमन के होश उड़ गए, क्योंकि मंगल ने कहा, अरे बेवकूफ़, वह तो ऐसी पतिव्रता स्त्री थी जिसे मैं आज तक स्पर्श भी नहीं कर पाया। यह बात सच है कि मैं उसे हासिल करना चाहता था, लेकिन मैं जोर जबरदस्ती से उसे हाथ नहीं लगाना चाहता था। मैं रोज उसे यही समझाने आता था कि मेरे पास बहुत दौलत है, तुम मेरे साथ अपने पति को छोड़कर भाग चलो, लेकिन तुम्हारी पत्नी ने हमेशा मुझे बाहर का ही रास्ता दिखाया। मैं घंटों उससे बहस करता था, उसे समझाने की कोशिश करता था। मैंने उसे डरा रखा था कि अगर उसने यह बात किसी को भी बताई तो मैं उसके पति को मार डालूंगा। इसीलिए वह डर के कारण तुम्हें या किसी और को अपनी तकलीफ बता नहीं पाती थी। वह इतना तो समझ गई थी कि मैं उसे उसकी मर्जी के बिना हाथ नहीं लगाऊंगा, इसलिए वह मुझसे एकांत में बहस तो खूब कर लेती थी, लेकिन तुम्हें या किसी और को कुछ बता नहीं पाती थी, क्योंकि अगर वह मेरे बारे में एक शब्द भी किसी से कुछ कहती तो मैंने उसे धमकी दे रखी थी कि मैं तुम्हारा सुहाग ही उजाड़ दूंगा। मैं बस यही चाहता था कि अपने प्रेम से उसका दिल जीत लूं, लेकिन उसके दिल पर तो सिर्फ तुम्हारा ही राज था। लेकिन तुमने अपनी पत्नी के साथ ठीक नहीं किया। एक संदेह के कारण तुमने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दी। वह तो तुम्हारी पूजा करती थी, लेकिन तुम्हारे इस विश्वासघात से वह टूट गई होगी। उसकी नज़रों में आज तुम बहुत नीचे गिर गए होगे। बोलते बोलते गुस्से और दुख के मारे उसकी आंखें लाल हो उठी थी।
फिर मंगल वहाँ से वापस चला गया। अब वहाँ पर उसके लिए कुछ नहीं था। इधर रमन मानो बेहोशी की हालत में खड़ा सब सुन रहा था। उसने अपना सिर पीट लिया। वह फूट फूट कर रो पड़ा। वो पागलों की तरह दौड़ता हुआ घर से बाहर निकला। ट्रेन पकड़कर वह अगली सुबह जब स्टेशन पर उतरा तो टैक्सी पकड़कर फिर से उसी कोठे पर पहुँचा। तो वहाँ पर एक और बुरी खबर उसका इंतज़ार कर रही थी। वहाँ पहुँचने पर पता चला कि जब उसकी पत्नी को पता चला कि यह एक कोठा है और उसका पति उसे बेचकर भाग गया है तो उसने उसी पल अपनी जान दे दी। रमन अपना सिर पीट पीट कर रोने लगा। उसके एक छोटे से शक के कारण आज सब कुछ बर्बाद हो चुका था। उसकी पत्नी उसे इतना प्यार करती थी, लेकिन आज वह खुद उसकी ही वजह से उससे कितनी दूर जा चुकी थी। उसे बहुत पछतावा हो रहा था। वह रोते कलपते वहाँ से बाहर निकल गया, लेकिन वह वापस लौटकर घर कभी नहीं गया। वह ऐसे ही पागलों की तरह दर दर भटकता रह गया, क्योंकि उसका मानसिक संतुलन बिगड़ चुका था। दोस्तों, कभी भी गलतफहमी में आकर कोई भी फैसला नहीं लेना चाहिए। अगर कोई बात खटक रही है तो सामने वाले से इसके बारे में बातचीत करके सब कुछ साफ साफ पता करने की कोशिश करनी चाहिए, ना कि ऐसे ही एक तरफा फैसला लेकर अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करना चाहिए। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।